Tiwari Academy में सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। आज हम कक्षा 11 गणित में अध्याय 1 समुच्चय की प्रश्नावली 1.1 हल करेंगे। इसका पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से समुच्चय हैं? अपने उत्तर का औचित्य बताइए। पहले तो हमें पता होना चाहिए समुच्चय होता क्या है। अगर कोई भी कोई भी जो कलेक्शन है, कलेक्शन मतलब कोई भी संग्रह है, अगर सुपरिभाषित है, अर्थात जो परिभाषा हम दे रहे हैं, जो परिभाषा हमारा मित्र दे रहा है या हमारे घर में कोई और दे रहा है, वो सेम है, तो वो एक समुच्चय है। जैसे साल के महीनों के नाम। अब साल के महीने अगर देखे जाए तो क्या होगा, पहले में जनवरी आएगा, फिर फरवरी आएगा, फिर मार्च, फिर अप्रैल, इस तरह से आता जाएगा। और यही बारह महीने आप चाहे घर पे पूछो किसी, चाहे अपने दोस्त से पूछो, हर कोई यही बताएगा बारह महीने का संग्रह मतलब यही बारह महीने आएंगे साल के महीनों के नाम में। तो इसका मतलब ये सुपरिभाषित है। तो यहाँ पे हम देखें कौन कौन सुपरिभाषित है। इसे ऐसे भी सोच सकते हो कि अगर इसे कोई भी एक प्रश्न है जिसका उत्तर सब अलग अलग दे रहे हैं, इसका मतलब वो सुपरिभाषित नहीं है। कोई भी एक संग्रह है जो सब अलग अलग बनाए जा रहे हैं, जैसे best cricketers in Indian team, आप बनाओ कोई और बनाएगा, दूसरा कोई और बनाए कोई और बनाएगा, आपका दोस्त बनाए कुछ और टीम बनाएगा, हर किसी के लिए बेस्ट क्रिकेटर्स अलग अलग हो सकते हैं। तो इन बातों को ध्यान में रख के हम इन प्रश्नों को करेंगे। पहला प्रश्न है, इसका पहला भाग है, जे अक्षर से प्रारंभ होने वाले वर्ष के सभी महीनों के महीनों का संग्रह। देखो जे अक्षर से जो प्रारंभ होते हैं, पहला महीना क्या होता है, जनवरी। इसे इंग्लिश में लिख लेते हैं क्योंकि जे से है, तो देखो जनवरी आ गया। जनवरी के बाद देखो अगला क्या आएगा, जून, फिर जुलाई। इसके बाद तो कोई महीना नहीं आता जे से। तो इस तरह से जे से प्रारंभ होने वाले जो महीनों के नाम हैं ये सिर्फ तीन ही आएंगे, चाहे कोई भी बताए, चाहे आप बताओ चाहे किसी और से पूछ लो, वो भी यही तीन बताएगा और जब भी बताएगा। तो ये सुपरिभाषित है। सुपरिभाषित अर्थात ये एक समुच्चय है। तो यानी पहला भाग हमारा एक समुच्चय है। दूसरा है भारत के दस सबसे अधिक प्रतिभाशाली लेखकों का संग्रह। अब यहाँ पे देखो इस प्रश्न में क्या होगा, आपके हिसाब से तो जो दस प्रतिभाशाली लेखक होंगे वो अलग हो सकते हैं। आपके माता पिता से पूछो, अपने टीचर से पूछो, उनकी नज़र में कोई और होगा। इसका मतलब ये एक समुच्चय नहीं है क्योंकि ये सुपरिभाषित नहीं है, सबके लिए एक ही संग्रह नहीं है। जो यूनिक संग्रह होता है, अद्वितीय संग्रह होता है, वही सुपर सुपरिभाषित होता है और वही एक समुच्चय है। तो ये वाला समुच्चय नहीं है। अगले प्रश्न पे आते हैं हम। अगले प्रश्न दिया विश्व के सर्वश्रेष्ठ ग्यारह बल्लेबाजों का समूह। तो कोई ये भी सुपरिभाषित नहीं है। अगर ऑस्ट्रेलिया किसी बंदे को कह दिया जाए बनाने के लिए तो ऑस्ट्रेलिया के आधे लोग तो ऑस्ट्रेलिया के भर के रख देंगे। इंडिया वाले बनाएंगे तो क्या करेंगे, इंडिया वाले अपने आधे ज़्यादा भर लेंगे, पाँच छः प्लेयर तो अपने खुद ही रख लेंगे। तो इसका मतलब ये जो भी बनाएगा वो थोड़ा पार्शियल हो जाएगा, पक्षपात लेके बनाएगा। तो ज़रूरी नहीं है कि ग्यारह जो बेस्ट प्लेयर हैं विश्व के वो सबके लिए एक ही हों। तो ये भी एक समुच्चय नहीं है क्योंकि सुपरिभाषित नहीं है, इसलिए ये समुच्चय नहीं है। अब आते हैं अगले भाग पे।
आपकी कक्षा में सभी बालकों का संग्रह। अब देखो आपकी कक्षा में जितने ही बालक होंगे वो तो फिक्स है। मान लो चालीस बच्चों की कक्षा है और वहाँ पे उन्नीस लड़के हैं, तो उन्नीस लड़के में से किसी से ही पूछो कि अपनी क्लास के बच्चों को बुला के लाओ, लड़कों को बुला के लाओ, हर कोई वो उन्नीस बच्चों को ही बुला के लाएगा। इसका मतलब ये सुपरिभाषित है, ये फिक्स्ड है कि यही उन्नीस बच्चे बार बार आएंगे कक्षा में, तो इसका मतलब है ये एक समुच्चय है। आते हैं हम पांचवें भाग पे, दस से कम सभी प्राकृत संख्याओं का संग्रह। तो वो सौ से कम, सौ से कम सभी प्राकृत संख्याएं क्या होंगी, एक से लेके निन्यानवे तक। तो देखो ये तो सभी के लिए यही होगा, सौ से कम प्राकृत संख्याएं क्या होती है, एक से निन्यानवे तक, चाहे तुम बताओ, चाहे तुम्हारा दोस्त बताए, चाहे तो कोई तुम्हारा टीचर बताता है। तो ये भी एक सुपरिभाषित है, अर्थात ये भी एक समुच्चय होगा। अगले पे आते हैं, लेखक प्रेमचंद द्वारा लिखित उपन्यासों का संग्रह। अब लेखक मुंशी प्रेमचंद ने जो उपन्यास लिखे थे वो तो फिक्स है ना, किसी और के उपन्यास तो उनके संग्रह में डाल नहीं सकते। इसका मतलब ये भी एक समुच्चय है, क्योंकि ये भी एक सुपरिभाषित संग्रह है। सभी समपूर्णांक संख्याओं का पूर्णांकों का संग्रह। समपूर्णांक क्या होते हैं, दो, चार, छः, ये है। और सभी समपूर्णांकों का संग्रह, तो देखो ये तो यही आएगा, चाहे कोई भी बताए, दो, चार, छः, आठ, अनंत तक जाएगा ऐसा। तो ये भी एक सुपरिभाषित है, अर्थात ये भी एक संग्रह है। अब अगले पे आते हैं हम। अगले में इस अध्याय में आने वाले प्रश्नों का संग्रह। अगर इस अध्याय में पच्चीस प्रश्न हैं तो देखो कोई भी लिखेगा तो इन पच्चीस प्रश्नों को ही लिखेगा। यहाँ पे पच्चीस से ना ज़्यादा लिख सकता है ना कम लिख सकता है। तो ये भी सुपरिभाषित है, और सुपरिभाषित मतलब ये एक समुच्चय है। इसका आखिरी भाग, विश्व के सबसे अधिक खतरनाक जानवरों का संग्रह। होने को तो देखो कुछ लड़कियां होती हैं छिपकली देख के चीख पड़ती हैं, कुछ कॉकरोच देख के चीख पड़ते हैं, वो खतरनाक थोड़ी ना है। तो ये भी सबके लिए अलग अलग होगा। हर विद्यार्थी को अगर बोला जाए सबसे खतरनाक जानवरों के संग्रह बनाओ, तो हर विद्यार्थी का अगर चालीस विद्यार्थी कक्षा में हैं तो लगभग कम से कम तीस पैंतीस का तो अलग ही होगा संग्रह। किसी का संग्रह मेल नहीं खाएगा अगर सब अलग अलग बनाते हैं। और गलती से खा भी गया तो एक दो का मेल होगा, सबका मेल कभी नहीं हो सकता, क्योंकि ये सुपरिभाषित है ही नहीं, सबको अलग अलग चीज़ों से डर लगता है। तो ये भी एक समुच्चय नहीं है। प्रश्न दो, मान लीजिए ए बराबर एक दो तीन चार पाँच छः है, रिक्त स्थानों में उपयुक्त प्रतीक बिलोंग्स टू या डज not belongs to भरिए। देखो किसी भी समुच्चय के अंदर जो इसके सदस्य हैं, इसके अवयव हैं, अगर ये अवयव स, स, उसके समुच्चय के अंदर हैं तो इसका मतलब हम भरेंगे ये वाला निशान बिलोंग्स टू का। अगर वो अवयव समुच्चय के अंदर नहीं है तो भरेंगे हम ये डज नॉट बिलोंग्स टू। जैसे यहाँ पे ए के अंदर कितने हैं, देखो एक दो तीन चार पाँच छः। अगर हमें लिखना हो आठ या नौ तो देखो आठ बिलोंग करता है, आठ तो इसमें ही नहीं, तो आठ does not belongs to A.
लेकिन अगर एक से छः कोई भी नंबर आता है, मान लो एक आता है तो एक तो बिलोंग करता है, एक क्योंकि उसका अवयव है ए का। तो इन्हीं दोनों बातों को देखो कि कौन सा अवयव इसके अंदर है। अगर कोई अवयव है इसके अंदर तो इसका मतलब वो बिलोंग करता है, अवयव इस सेट के अंदर नहीं है, समुच्चय के अंदर नहीं है, तो वो बिलोंग नहीं करता। हम लिखेंगे डज नॉट बिलोंग टू। अब जैसे पाँच है, देखो पहले भाग में, इस वाले भाग में इसमें पाँच, देखो इसमें दिया हुआ है ना, पाँच तो यहाँ है, इसका मतलब पाँच बिलोंग्स टू ए है। आठ, देखो आठ इसमें नहीं है ना, तो इसका मतलब इस वाले प्रश्न का उत्तर क्या आएगा, eight does not belongs to A, eight A में नहीं है। यहाँ देखो जीरो भी नहीं है इसमें ए के अंदर, तो इस वाले में क्या आएगा, इस वाले में भी आएगा कि zero does not belongs to A. यहाँ पे देखो चार, चार तो इसमें दिया हुआ है ना, यहाँ पे ये चार है, तो इसका मतलब इस वाले भाग का आंसर क्या आएगा, चार बिलोंग्स टू ए। यहाँ दो भी है इसके अंदर, तो इस वाले भाग का भी उत्तर आएगा दो बिलोंग्स टू ए। और यहाँ देखो दस, दस तो ए के अंदर नहीं है यहाँ पे कहीं भी, तो इसका मतलब है दस does not belongs to A. तो हमें सिर्फ देखना है कि कोई भी दिया गया ये जो संख्या दी गई संख्या या जो कोई अवयव, वो अवयव ए के अंदर है या नहीं है। अगर है तो हम लगाएंगे ये वाला निशान बिलोंग्स टू का, और अगर नहीं है तो लगाएंगे ये वाला निशान डज नॉट बिलोंग। प्रश्न तीन, निम्नलिखित समुच्चयों को रोस्टर रूप में लिखिए। देखो यहाँ पे सेट बिल्डर के रूप में दिया हुआ है और रोस्टर के रूप में लिखना है। रोस्टर रूप मतलब इनमें कौन कौन से अंक आएंगे, कौन कौन से अवयव आएंगे, उन अवयवों को लिखना है। पहले भाग में देखते हैं, x एक पूर्णांक है। पूर्णांक क्या होता है, जीरो, एक, दो, तीन अनंत तक जाती संख्याएं, और ऐसी माइनस में जाती हैं, माइनस एक, माइनस दो, ये भी अनंत तक जाती हैं। ये सभी पूर्णांक है, मतलब x इनमें से ही कोई संख्या है। साथ में दिया है कि x माइनस तीन से बड़ा है या बराबर है और सात से छोटा है। देखो माइनस तीन के बराबर भी हो सकता है x, अर्थात माइनस तीन को भी लेंगे। माइनस तीन से बराबर है या बड़ा है, बड़े मतलब माइनस दो आएगा, माइनस एक आएगा, जीरो आएगा, एक, दो, सात से नीचे जितनी संख्याएं सब आ जाएंगी। तो तीन, चार, पाँच और छः, क्योंकि सात को तो लेना ही नहीं है हमारा। तो ये हमारी रोस्टर फॉर्म आ जाएगी, रोस्टर रूप। रोस्टर रूप में देखो यहाँ पे दिया है ना, माइनस तीन से बड़ा है या बराबर है, तो देखो यहाँ इसलिए हमने माइनस तीन को लिया हुआ है। यहाँ सात से छोटा है, सात छोटी प्राकृत संख्या कौन सी है, पूर्णांक संख्या छः है, तो छः तक लेंगे इसको हम। अब आते हैं इसके बी भाग पे। बी भाग में है x छः से कम एक प्राकृत संख्या है। प्राकृत संख्याएं क्या होती हैं, एक, दो, तीन, चार, इस तरह से अनंत तक जाती हैं प्राकृत संख्याएं। छः से कम, छः से कम कौन संख्या होंगी, यानी कि पाँच, चार, तीन, दो, एक। तो इसका उत्तर आ जाएगा एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये पाँच सारी संख्याएं प्राकृत संख्याएं हैं और ये छः से कम भी हैं, तो ये इसका रोस्टर फॉर्म आ जाएगा, रोस्टर रूप।
अगले में आते हैं हम सी भाग में, x दो अंकों की एक ऐसी प्राकृतिक संख्या है जिनके अंकों का योग, जिसके अंकों का योग आठ है। अब देखो आठ सबसे छोटी संख्या जिनके अंकों का योग आठ है, सत्रह है। सत्रह एक और सात आठ हो गया। अब एक को एक बढ़ाएंगे तो दो हो जाएगा, सात को एक कम करो छः हो जाएगा, क्योंकि आठ जोड़ तो इनका आज आठ ही रखना है ना हमें। ऐसी यहाँ तीन कर दिया, तीन के साथ फिर क्या आएगा, तीन के साथ यहाँ पाँच आ जाएगा, पैंतीस हो जाएगा। तीन के बाद अगली संख्या चार लिया हमने तो अगली संख्या भी चार हो जाएगी, चवालीस हो जाएगा। फिर चार को एक बढ़ाओ पाँच हो जाएगा तो यहाँ तीन रह जाएगा, ताकि जोड़ इनका आठ बना रहे। फिर छः रखेंगे तो दो हो जाएगा बासठ, सात रखेंगे एक हो जाएगा और आठ रखेंगे जीरो। तो ये वो संख्याएं हैं जिनका योगफल आठ है और दो अंकों की संख्याएं हैं ये। अब इसके बाद आते हैं हम अगले भाग पे। इसका चौथा भाग है x एक अभाज्य संख्या है जो साठ की भाजक है। साठ को हम भाग करते हैं, अगर हम साठ को भाग करें, दो से भाग करेंगे तो तीस आ जाएगा, फिर दो से करें गुणनखंड निकालते हैं इसके, पंद्रह आएगा और फिर तीन से किया पाँच आ गया। मतलब साठ के देखो अभाज्य संख्याएं कौन कौन सी साठ को भाग कर सकती हैं, एक तो दो है, एक तीन है और एक पाँच है। तो देखो साठ को भाग करने वाली अभाज्य संख्याएं दो, तीन और पाँच होंगी, बाकी तो यहाँ कोई संख्या ही नहीं है। तो इसका जो उत्तर आएगा ये आ जाएगा। अब आते हैं इसके अगले भाग पे, पांचवा भाग, ट्रिग्नोमेट्री। ट्रिग्नोमेट्री शब्द के सभी अक्षरों का समूह। इन समूह देखो जब भी हम कभी समूह बनाते हैं या समुच्चय बनाते हैं उसमें हम शब्दों को वापस रिपीट नहीं करते, उनकी पुनरावृत्ति को रोक देते हैं। तो देखो यहाँ टी आ गया, आर आ गया, आई आ गया, फिर जी, फिर ओ, फिर एन, एन के बाद फिर ओ आया है, नहीं लिखेंगे। एम, किसी चीज़ को दोबारा नहीं लिखेंगे, एम ई, उसके बाद टी फिर से आ गया, नहीं लिखेंगे इसको हम। टी के बाद आर फिर से देखो यहाँ आर पहले लिख चुके, नहीं लिखेंगे हम, और वाई, तो ये आ गया सभी अक्षरों का समूह। किसी भी अक्षर को दोबारा नहीं लिखना है, एक ही बार लिखना है इसमें। अब इसका देखो आखिरी भाग, बेटर शब्द के अक्षरों का समूह। तो देखो इसको अगर बनाते हैं तो पहले बी आ गया, फिर ई आ गया, फिर टी, दो बार है एक ही बार आएगा। ई हम ऑलरेडी ले चुके हैं यहाँ पे, तो अब नहीं लेंगे ई को, और फिर आएगा आर. तो ये बेटर शब्द के अक्षरों का समुच्चय आ गया, मतलब ये एफ समुच्चय आ गया हमारा। प्रश्न चार, निम्नलिखित समुच्चयों को समुच्चय निर्माण रूप में लिखिए। समुच्चय निर्माण रूप मतलब सेट बिल्डर रूप में लिखिए, सेट बिल्डर फॉर्म में। देखो यहाँ पे दिया हुआ है तीन, छः, नौ, बारह, ये सभी धनात्मक पूर्णांक हैं, अर्थात प्राकृतिक संख्याएं भी लिख सकते हैं इनको हम। तो यहाँ पे जो भी लिखेंगे हम उसमें ये जरूर लिखेंगे कि x प्राकृतिक संख्याओं में, मतलब x एक प्राकृतिक संख्या है। अब देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ तीन है, तीन दूनी छः, तीन तीन नौ, तीन चौक बारह। तो जो x होगा हमारा x such that x बराबर तीन गुणा में n ले लेते, चलो हम तीन गुणा में n। अब n क्या होगा, n कोई भी एक प्राकृतिक संख्या ले सकते हैं हम। प्राकृतिक संख्या कौन सी, एक दो तीन चार। अगर n का मान रखते हैं हम एक तो तीन आ जाएगा। n का मान दो रखें अगर हम, यहाँ पे n रखा हुआ है हमने, कोई कन्फ्यूजन ना हो इसे मैं थोड़ा सा कुछ और लेता हूँ कि x such that x बराबर तीन गुणा में m ले लिया, क्योंकि n और x एक जैसे लग रहे थे, जहाँ m एक प्राकृतिक संख्या है। और साथ में देखो हमें ये बताना पड़ेगा कि m कितनी छोटी, देखो m अगर प्राकृतिक संख्या m का मान हम एक रखते हैं तो तीन गुणा एक तीन आ जाएगा, दो रखें छः, कितना कहाँ तक है, m का मान चार तक है, तो m छोटा है या बराबर है चार से। तो इस तरह इसका समुच्चय निर्माण रूप आ जाएगा। समुच्चय निर्माण रूप में हम इस तरह दिखाते हैं, हम उनके अवयवों को लिखते नहीं हैं। तो x सच that x बराबर तीन एम, और आगे देखो m प्राकृतिक संख्या है और m चार से छोटा या बराबर है, या लिख सकते हो, यहाँ लिख सकते हो m पाँच से छोटा है तब भी चल जाता, इसकी जगह पे ये लिख सकते दिया हमने। अब आते हैं अगले भाग पे, इसके दूसरे भाग में यहाँ पे दो चार आठ सोलह बत्तीस, देखो ये दो की घात एक है, ये दो की घात दो, दो की घात तीन, दो की घात चार, तो इसको वैसे लिखते हैं हम x सच that x बराबर दो की घात m है, और m क्या है, एक प्राकृतिक संख्या है। प्राकृतिक संख्या कहाँ से, एक से लेके पाँच तक है। x छोटा है या बराबर है पाँच के, देखो ये ऐसे हो जाएगा, या इसकी जगह पे हम लिख सकते हैं x छोटा है छः से, तब भी चल जाएगा। छः से छोटी प्राकृतिक संख्या कौन सी होती है, एक दो तीन चार पाँच, तो यहाँ ये भी हो जाएगा। इसका तीसरा भाग देखते हैं हम। तीसरे भाग में पाँच पच्चीस एक सौ पच्चीस छः सौ पच्चीस, देखो ये पाँच की घात एक है, ये पाँच की घात दो, पाँच की घात तीन, पाँच की घात चार, बिल्कुल यही हो जाएगा इसका भी उत्तर कि x सच that x बराबर पाँच की घात पाँच की घात m, जहाँ m एक प्राकृतिक संख्या है और साथ में m का मान चार या चार से छोटा है, क्योंकि पाँच की घात चार छः सौ पच्चीस होता है, तो हम पाँच m जो है चार या चार से छोटा है। अब आते हैं अगले भाग पे। इसके अगले भाग में दो चार छः आठ इस तरह से है, तो ये क्या है, ये है समपूर्णांक, धनात्मक समपूर्णांक या धनात्मक प्राकृतिक संख्या। हम यहाँ कुछ भी लिख सकते हैं, तो यहाँ लिख सकते हैं कि x such that x belongs to प्राकृतिक संख्या, और यहाँ पे लिख सकते हैं हम कि x सम संख्या है, x एक सम संख्या है।
संख्या है। यहाँ जो मैं लिख रहा हूँ जरूरी नहीं यही लिखा जाए, इसे कई तरह से लिख सकते हैं हम। यहाँ लिख सकते हैं हम x सच that x एक सम धनात्मक पूर्णांक है, धनात्मक पूर्णांक है, ये भी लिख सकते हैं हम। तो इस तरह से हम कुछ भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं, और भी तरीके हो सकते हैं इसके। अगले भाग पे आते हैं, इसका आखिरी भाग। यहाँ देखो एक है, चार है, नौ है, ये एक का वर्ग है, दो का वर्ग, ये तीन का वर्ग, ऐसे यहाँ पे देखो दस का वर्ग है। तो इसको भी ऐसे लिखते हैं हम, x सच that x बराबर यहाँ पे लिख सकते हैं m का वर्ग, और m क्या होगा, m प्राकृत संख्या है जो कि दस से छोटा या बराबर है, इस तरह से, क्योंकि देखो दस का वर्ग आखिरी था तो देखो दस का वर्ग x बराबर m का वर्ग यानी दस का वर्ग लास्ट वाला आ गया, और x बराबर एक का वर्ग मतलब पहला आ गया। तो इस तरह इसमें सारे अवयव आ जाएंगे। प्रश्न पाँच, निम्नलिखित समुच्चयों के सभी अवयवों को सूचीबद्ध कीजिए। इसका पहला भाग है x सच that x एक विषम प्राकृत संख्या है। देखो प्राकृत संख्याएं क्या होती हैं, एक, दो, तीन, चार, इस तरह से अनंत तक जाती हैं। विषम संख्याएं एक, तीन, पाँच, सात इस तरह से होंगी। तो यहाँ हमें कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ विषम संख्याओं को लिखना है, एक, तीन, पाँच, सात, इस तरह से ये अनंत तक संख्याएं हैं। इसका दूसरा भाग है x एक पूर्णांक है। पूर्णांक क्या होता है, जीरो, एक, दो, तीन, इस तरह से अनंत तक जाएगा, और साथ में यहाँ माइनस में भी जाएगा, माइनस एक, माइनस दो, इस तरह भी अनंत में जाएगा। तो यहाँ पे देखो जो दिया गया है हमें, x जो है माइनस एक बटे दो से बड़ा है, एक बटे दो क्या होता है, जीरो पॉइंट पाँच, और यहाँ पे देखो नौ बटे दो से छोटा है मतलब चार पॉइंट पाँच से छोटा है। जीरो पॉइंट पाँच से बड़ी पहली संख्या माइनस जीरो पॉइंट पाँच से बड़ी संख्या क्या होगी, जीरो, मतलब x पहली संख्या जीरो आ गई। अब जीरो से बड़ा उसके बाद अगली संख्या क्या आई, एक, फिर दो, फिर तीन, फिर चार। हम यहाँ पाँच नहीं ले सकते क्योंकि चार पॉइंट पाँच से छोटी संख्या ही लेनी है, तो अर्थात जीरो, एक, दो, तीन, चार हमारे पास ये समुच्चय आ गया, इसके सारे अवयव आ गए। अब अगला भाग देखते हैं हम। अगले भाग में दिया है कि एक्स स्क्वायर छोटा है या बराबर है चार से। जब कभी ये निशान आता है, बड़ा है बराबर आए चाहे छोटा है बराबर आए, उसमें हम एक तरीके से ऐसे करते हैं। पहले हम देखते हैं कि एक्स स्क्वायर अगर चार होता तो एक्स का मान क्या होता, प्लस माइनस दो होता। तो हम एक संख्या रेखा बनाते हैं, इसमें ये जीरो आ गया, यहाँ पे प्लस का दो आ गया, यहाँ माइनस का दो आ गया। अब इसका उत्तर या तो इन दोनों के बीच में होगा और या फिर इसके बाहर और इसके बाहर होगा। हम जीरो को यहाँ रख के देखते हैं। हमने जीरो को एक्स जगह रखा, zero less than equal to चार। देखो ये सत्य है। अगर ये सत्य हुआ इसका मतलब इसका उत्तर इसी बीच में, इसी रेंज के अंदर है। अगर ये गलत होता तो इसका उत्तर होता कि x दो से बड़ा है या माइनस दो से छोटा है। तो यहाँ पे उत्तर क्या आएगा कि x minus दो से लेके दो तक है, क्योंकि यहाँ बराबर भी है तो इसे हम लिखेंगे x माइनस दो से स्टार्ट है, माइनस दो, माइनस एक, जीरो, एक, दो, ये सभी संख्याएं हैं। अगर मान लो किसी कारण से यहाँ पे इस निशान के बजाय ये निशान होता, अर्थात ऐसा होता एक्स स्क्वायर बड़ा है बराबर है चार के, तो उस स्थिति में क्या होता, ये इसका जो उत्तर आता वो ऐसा आता कि माइनस दो से बड़ी सारी संख्याएं, मतलब इसे हम ऐसे लिखते कि माइनस तीन माइनस चार ऐसे इस तरह से अनंत तक जाता, और इधर दो के बाद तीन आए, तीन चार और इस तरह अनंत तक जाता। इसका उत्तर ये होता। अब आते हैं इसके अगले भाग पे, हम चौथे भाग पे। देखो चौथे भाग में लॉयल शब्द के अक्षर लिखने हैं हमें, तो इसमें लॉयल शब्द के सभी अक्षरों को लिख देंगे, बस हम इसमें रिपीट नहीं करेंगे। L O Y A, L दोबारा नहीं लिखेंगे हम। तो ये इसका समुच्चय आ गया, सारे पद आ गए इसके। अब अगले में आते हैं, सारे पद नहीं सारे अवयव आ गए। अब आते हैं पांचवें भाग में, एक्स वर्ष का एक ऐसा महीना जिसमें इकतीस दिन नहीं होते। तो देखो इकतीस दिन किस किस महीने में नहीं होते, एक सबसे पहले फरवरी में नहीं होते, उसके बाद अप्रैल में नहीं होते तो अप्रैल आ गया, फिर जून में नहीं होते, उसके बाद सितंबर में नहीं होते, तो ये क्या आ गया जून, और एक लास्ट रह गया नवंबर में नहीं होते। तो इनको हम जांच कर सकते हैं कि इनमें इकतीस दिन नहीं होते, जून में अट्ठाईस होते हैं, बाकी सब में, इन सब में तीस होते हैं। तो इसका समुच्चय हमारे पास ई समुच्चय इस तरह से आ जाएगा, इसके सारे अवयव ई आ गए। और इसका देखो आखिरी भाग, आखिरी भाग में एक्स अंग्रेजी वर्णमाला का एक व्यंजन है जो के से पहले आता है। देखो ए बी सी डी सबको याद होगी, A B C D E F G H I J और के, के से पहले ये आते हैं। अब इसमें व्यंजन कौन कौन से हैं, जो व्यंजन है उनको रखेंगे, बाकी हटा देंगे। देखो ए तो एक स्वर है, हटा दिया इसको हमने। ई भी एक स्वर है, इसको भी हटा दिया। आई एक स्वर है, इसको हटा दो। तो हमारे पास जो दिख रहे हैं वही हमारे व्यंजन हैं, मतलब B C D, B C D F इस तरह से आएंगे B C D F G H और जे। तो ये हमारा इसका उत्तर आ गया। प्रश्न छः, बाईं ओर रोस्टर रूप में लिखित और दाईं ओर में समुच्चय निर्माण रूप में वर्णित समुच्चयों का सही मिलान कीजिए। देखो सबसे पहले तो ऐसे देखते हैं, ये वाला देखो मैथमेटिक्स से लिखा हुआ है, मैथमेटिक्स से बना हुआ है, यहाँ मैथमेटिक्स लिखा है, तो ये इसका मिलान हो गया सीधे सीधे। अब यहाँ देखो, हम यहाँ पहले इसको पढ़ते हैं समुच्चय निर्माण विधि को। इसमें है x अभाज्य संख्या है और छः की भाजक है। तो देखो छः को भाग करने वाली अभाज्य संख्याएं कौन कौन सी हैं? है तो देखो एक दो तीन चार, पर ये सारी अभाज्य संख्याएं नहीं, अभाज्य संख्या सिर्फ ये दो और तीन है, तो अर्थात ये इसका मिलान हो जाएगा। अब यहाँ देखो x 10 से कम एक विषम प्राकृत संख्या है, तो देखो 10 से कम विषम संख्याएं कहाँ से हैं? विषम पर देखो यहाँ दी हुई है ना ये, तो ये इसका मिलान हो जाएगा। अब बचा चौथा, पहले से मिलान हो जाएगा तीसरा, लेकिन फिर भी हम इसे जांच कर सकते हैं। X एक प्राकृत संख्या है जो छः की भाजक है, तो देखो छः को भाग करने वाली ये सारी संख्याएं हैं, तो इसलिए इसका मिलान यहाँ से हो जाएगा।